परिचय त्योहार का अर्थ है किसी दिन भोज देना और उत्सव मनाना जब हम बच्चे थे तब हमारे दिमाग में त्योहार का नाम सुनते ही छुट्टी और मिठाई का खयाल आता था जो की खूब मनुरंजक होता था भारत विभिन धर्मों का देश होने के कारण यहां बहुत से त्योहार होते हैं आईए इस पार्थ में भारत में मनाए जाने वाले विभिन त्योहारों के बारे में जाने आओ सीखें त्योहार के बारे में बताना राश्ट्रिय, धार्मिक और फसलिय त्योहार के बीच विभेद करना राश्ट्रिय, धार्मिक और फसलिय त्योहारों की विशेश्टाएं बताना त्योहार त्योहार उत्सव मनाने का अवसर होते हैं कुछ त्योहार एक दिन चलते हैं और कुछ कई दिन या हफ़ते भर भी चलते हैं। त्योहार का समय खुशी का समय होता है। त्योहार के दौरान हम अपने घरों को साफ करते हैं और सजाते हैं। नए कपड़े पहनते हैं। भगवान की प्रार्थना करते हैं। दोस्तों और रिश्टेदारों को उपहार देते हैं, स्वादिष्ट भोजन का आनंद लेते हैं, त्योहारों को मुख्य तहत तीन श्रेणियों में बाटा जा सकता है। के साथ मनाय जाने बाले कुछ राष्ट्रिय त्योहार हैं, स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस, गांधी जयंती और बाल दिवस। हम प्रत्येक वर्ष 26 जन्वरी को गणतंत्र दिवस मनाते हैं। गांधी जयंती हम प्रत्येक वर्ष 2 अक्टूबर को गांधी जयंती मनाते हैं। इस दिन हमारे देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म दिवस होता है, जिन्होंने भारत को अंग्रेजों से आजादी दिलाने में महतपून्ड भूमिका निभाई थी। भारत के प्रतम प्रधान मंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म 14 नवंबर को हुआ था। वो बच्चों को बहुत प्यार करते थे और बच्चे उन्हें प्यार से चाचा नेहरू कहते थे। इसलिए बच्चों के प्रती उनके अनुराग को याद करने के लिए उनके जन्म दिवस को बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। धार्मिक त्योहार हमारे देवी देवताओं की पूजा करने के लिए मनाय जाते हैं। ये प्रत्येक धर्म के अनुसार अलग-अलग होते हैं। दशेहरा, दिवाली, इदुल फित्र, रक्षा बंधन और गुरुपूर्व कुछ महतुपून्ड धार्मिक त्योहार हैं। रक्षा बंधन रक्षा बंधन हिंदूओं द्वारा मनाय जाने वाला एक त्योहार है। इस दिन बहने भाईयों की कलाई पर राखी बांधती हैं और उनकी सम्रिध्धी और सुख के लिए प्रार्थना करती हैं। भाई अपनी बहनों को सभी बुराईयों से बचाने का वचन देते हैं। दशेहरा दशेहरा एक अन्य हिंदू त्योहार है। यह अच्छाई की बुराई पर जीत का प्रतीक है। ऐसी मान्यता है कि इसी दिन भगवान राम ने रावन का वद किया था। इस दिन लोग शाम को एक बड़े मैदान में एकत्रित होकर रावन, उसके भाई कुम्भुकर्ण और पुत्र मेगनाद के पुतले जलाते हैं। दिवाली भी एक हिंदू त्योहार है। दिवाली का अर्थ होता है दियों की पंक्ती। हिंदूों की मान्यता है कि भगवान राम 14 साल के वनवास के बाद इसी दिन अयोध्या लोटे थे। हिंदू दिवाली के दिन देवी लक्ष्मी की पूजा करते हैं और उनसे आशिर्वाद मांगते हैं। वे अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ मिठाईयों का आदान प्रदान करते हैं। वे रात को पठाके छोड़ते हैं और मजा लेते हैं। इदूल फित्र एक मुस्लिम त्योहार है। इस दिन मुस्लिम मस्जिद में प्रार्थना करते हैं और अपने दोस्तों को अपने घर खुशिया मनाने के लिए बुलाते हैं। गुरुपर्व सिखों द्वारा मनाय जाता है। इस दिन सिख गुरुद्वारा जाते हैं, प्रार्थना करते हैं, कार सेवा करते हैं और गरीबों के लिए लंगर का आयोजन करते हैं। आईए अब फसलियत योहारों की तरफ ध्यान दें भारत के विभिन भागों में फसल की कटाई के समय फसलियत योहार मनाय जाते हैं ओनम, पोंगल और लोहडी कुछ प्रसिद्ध फसलियत योहार है ओनम केरला का फसलियत योहार है इस त्योहार के दोरान घर पर पकवान बनाये जाते हैं, खेल खेले जाते हैं और सरपीली नौका दोर में भाग लिया जाता है पुंगल तमिल नाडु का फसलिय त्योहार है इस त्योहार के दौरान लोग अपने घरों को सजाते हैं और प्रचुर मात्रा में फसल होने के लिए सूर्य भगवान की पूजा करते हैं लोहडी पंजाब का फसलिय त्योहार है इस दिन अलाव जलाते हैं और अग्नी देवता को धन्यवाद स्वरू नई फसल की भेंट चड़ाते हैं हमने क्या चर्चा की? त्योहार उत्सव मनाने का अवसर होता है राश्ट्रिय त्योहार पूरे देश द्वारा मनाये जाते हैं स्वतंत्रता दिवस, गनतंत्र दिवस, गांधी जयन्ती और बाल दिवस कुछ राश्ट्रिय त्योहार हैं धार्मिक त्योहार विभिन धर्मों के लोगों द्वारा मनाये जाता है रक्षा बंधन, दशहरा, दिवाली, ईदुल्फित्र और गुरुपूरब कुछ धार्मिक त्योहार हैं फसलिय त्योहार भारत के विभिन भागों में फसल की कटाई के वक्त मनाये जाते हैं ओनम, पोंगल और लोहडी कुछ फसलिय त्योहार हैं जाते हैं